गुद मॉर्निंग, तोडे वी स्टार्ट कंप्यूटर, कंप्यूटर, कंप्यूटर is an electronic machine, what the meaning of electronic, electronic means those things are work by electricity, what the meaning of electricity, for example, आपकी घर पे टीवी, फ्रिज, कूलर, एसी, आरें, आरो, ये सब किसे चलते हैं, पावर सप्ला है, बिजली से, येस, अगर आप टीवी का स्विच निकाल दोगे, तो टीवी चलेगा आपका, नहीं, ऐसे ही आपका कंप्यूटर भी electronic, it means, वो भी electricity से ही चलता है, that's why we call electronic machine, which is used to do different kinds of work, कि आपका कंप्यूटर, बहुत सारे work, कर सकता है, कैसे, आप छोटे बच्चे, आप लाप्टोप या टेक्स्टोप क्यों यूज करते हो, ड्रोइंग के लिए, पेंटिंग के लिए, पापा क्यों यूज करते है, ओफिस के काम के लिए, यह, अगर आप बहार शॉपफिंग करने जा रहे हो, तो शॉप कीपर उस पे computer पे क्या करते है, आपने जो भी shopping की है, जो भी खरीद है, वो उसका bill generate करता है अगर आप hospital जा रहे हो तो वहाँ भी आप देखते हो कि front desk पे computers रखे होते हैं जिसमें सारी entry होती है कौन patient आया, क्या problem थी कब आया, कब discharge हुआ कौन से doctor ने उनको देखा अगर आप railway station ticket book कराने जा रहे हो तो वहाँ भी सारा computerized है तो हमारा computer अलग अलग field में use होता है अब हम बात करते हैं parts of the computer as you know in a human body there are different body parts legs, hands, stomach, face hairs, mouth, neck but all are interconnected interconnected means all are work together सब साथ में हैं तो ही work करेंगे, तो ही हमारी body work करेंगे, ऐसे ही computer के parts क्या क्या है monitor, CPU, keyboard, mouse but all parts are connected with each other तभी वो work करते हैं so first we explain monitor monitor is a screen which display what our computer is doing for example आपने कुछ drawing बनाया उसका shape कैसा आया कौन सा color किया आपको वो सब कहां show होता है screen पे show होता है जब आप देखके सोचते हो कि नहीं मेरी इस drawing में red color नहीं अच्छा लग रहा है तिक मुझे blue करना चाहिए yes तो वो जो आप साथ decision लेते हो कि ये अच्छा है ये नहीं है ये कैसा लग रहा है वो सब आपको कहां show होता है screen पे और उसी screen को हम क्या कहते है monitor yes second one is the CPU first of all CPU stands for stand for means उसका full form क्या है CPU shortcut है इसका full form है C for central P for processing and U for unit yes ये तो होगा ये तो होगा CPU का full form अब है which control the other parts of a computer इसका मतलब है like हमारा brain है वो हमारी पूरी body को control करता है yes अगर आपको कहीं लगी है आपको दर्द हो रहा है तो आपका brain आपको बताता है कि आपको यहां लगी है आपको यहां दर्द हो रहा है ऐसे ही computer में CPU है that was a brain अगर आप keyboard पे कुछ type कर रहे हो yes तो वो CPU उसको process करता है और आपको screen पे show हो जाता है अगर आपको computer में movie देखनी है तो आप select करते हो फिर movie चलती है बट यह सारा process कौन करता है CPU करता है इसलिए हम CPU को क्या कहते है brain of the computer yes third one is a keyboard अब आपको drawing बनाना है तो drawing पे अपना नाम भी लिखोगे yes या कुछ number लिखना है आपको कुछ भी अगर computer पे लिखना है तो आप कैसे लिखोगे alphabets से लिखोगे numbering करनी तो हमें number कीजिए ये सब हमें क्या मिलेगा keyboard पे keyboard पे all alphabets number keys special keys special keys में आती है enter key caps lock key shift bar yes delete key backspace arrow keys ये सब भी हम उसमें use करते हैं अच्छा चलो सब के घर पे अगर desktop या laptop नहीं आपके पास smartphone है android phone है न जब आप android phone में अगर whatsapp पे कुछ लिखना चाहरे हो तो उसमें automatic keyboard आ जाता है फिर आप उसमें अपने finger से उसको type करते हो और आपको screen पे show हो जाता है yes ऐसे ही हमारे computer पे keyboard होता है वो अलग से होता है आपकी smartphone में तो function के according उसमें keyboard ये आप cust कर सकते हो लिख सकते हो इन दा लास्ट one is a mouse mouse का use क्या है अचा जब आप smart phone येश करते हो ये अपना homework दाउनलोड करते हो तो सबसे पहले क्या करते हो चिनार अप पे रिक करते हो और चिनार अप पे क्लिक कशा करते हो fingers से अपने finger से चिनार app पे click किया फिर आपने assignment पे click किया त्योंकि चिनार app जब आप खोलोगे तो daily work में तो तीन options आ रहे है class work, homework और assignment पर आपको तो assignment पे click करना है ऐसे ही फिर जब आप उसको click करते हो फिर आपका homework open होता है फिर आप download link पे click करते हो फिर आपका homework download हो जाता है तो आप अपने smartphone पे चीजों को select करने के लिए क्या use कर रहे हो finger ऐसे ही हम अपने desktop पे जो भी आपको icon select करना है आपको paint open करना है music open करना है या आपको ms word open करना है तो हम उसमें जो चीजों को select करते हैं वो किसे करते हैं mouse से cursor से और cursor को control कैसे करते है mouse को हम mouse को अपने right hand में hold करते हैं और जैसे आप mouse को move करोगे उसी के according आपका concern screen पे move होता है yes, thank you